स्वागत है Power BI की सीरीज़ में आपका। हम सीखेंगे Power BI और आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, क्वेश्चन पूछिए। आप ही हमारा मोटिवेशन है, तो बढ़ाइए इस सीरीज़ को आगे, हिंदी की सीरीज़ को आगे। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, मैं अमित आपका फिर से स्वागत करता हूं Power BI के हिंदी सीरीज़ के एक और वीडियो में। और आज हम सीखने वाले हैं Pie Visual. तो चलिए चलते हैं Power BI पे। मैंने Power BI खोल लिया है और Power BI के ऊपर हम एक नया पेज इंसर्ट करेंगे। ये बार विजुअल में हमने किया था, तो इसको रीनेम कर देते हैं बार वन और एक नया पेज क्रिएट करते हैं। और आज क्रिएट करेंगे pie visual. So pie visual जो है, विजुअलाइजेशन में आपके पास दो ऑप्शंस हैं, एक पाई है, एक डोनट है। आ, पाई में बीच में जो है स्पेस नहीं होता है, डोनट में होता है। दोनों को ट्राई करेंगे तो पहले Pie Visual पे क्लिक कर लेते हैं। अब Pie Visual एक ऐसा विजुअल है जिसके अंदर के आपके पास एक्सेस नहीं होता, सीधा लेजेंड होता है। और जैसे ही मैंने कहा लेजेंड, तो आप समझ गए होंगे, पिछले वीडियोस में भी हमने बात करी, अगर लेजेंड है तो इसका मतलब ये है कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग शायद नहीं हो पाएगी। तो देखते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग हो पाती है कि नहीं हो पाती, वो भी देखनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। Pie Visual सबसे बढ़िया है जब आपके पास डेटा 10, 20, 5, 10, 20 हो, कैटेगरीज का डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा इवन हो, बहुत ज़्यादा अनइवन है, एक वैल्यू लाइक एक ही वैल्यू है जो 90% ले ले रही है, तो फिर तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो देखते हैं हमारा डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है। तो चलिए लेते हैं, एक मेजर उठाते हैं ग्रॉस का, ग्रॉस सेल्स अमाउंट को उठाते हैं और उसको वैल्यूज़ पे डाल देते हैं। ठीक है, तो ये हमने बना लिया हमारा ग्रॉस का जो है, देखिए कैटेगरी, ग्रॉस सेल्स अमाउंट, ये सब आ गए हैं। तो हमने ये सारे जो है हमारे लिए, ये हमारी कैटेगरी और ये सब कुछ आ गया है। तो अब देखिए ये क्या बता रहा है कि कैटेगरी 2 सबसे ऊपर है। देखिए कैटेगरी 2 सबसे ऊपर है, उसके बाद कैटेगरी 4 है जो सेकंड हाईएस्ट है, 23% है, ये 32% है। अच्छा, इसमें ये जो लेबल है और ये जो डिस्प्ले है, ये देखिए ये अपने आप आ गया है। अब इसमें से हम कुछ चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या हो गया, देखिए ये जो लेबल आ रहा है इसमें ये वैल्यू लिखी हुई है और इसके साथ परसेंटेज लिखा हुआ है। तो अगर आप प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और लेबल डिटेल्स में जाएंगे जो कि ऑन है, मैं इसको ऑफ भी कर सकता हूँ, ऐसे मैं करके ऑफ भी कर सकता हूँ, बट फिर Pie Visual समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं कि भाई हमें आ, क्या चाहिए, सिर्फ कैटेगरी चाहिए। तो देखिए सिर्फ कैटेगरी आ रही है। अब जब मैं सिर्फ कैटेगरी डिस्प्ले करूँगा तो फिर मुझे लेजेंड की जरूरत नहीं है, मैं लेजेंड बंद कर सकता हूँ। डेटा वैल्यू चाहिए तो सिर्फ डेटा वैल्यू आ गई। अब जब डेटा वैल्यू करा तो फिर यहाँ ऑटो यूनिट्स के बजाय नन भी कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से हो सकता है, डेसिमल प्लेस भी कर सकते हैं और ये सब ऑप्शन है फिर। ठीक है, फिर यहाँ पर चलते इसको भी तो नन रहने देते हैं ताकि नंबर पूरा बड़ा दिख जाए। और उसके बाद क्या कर सकते हैं कि फिर ये परसेंटेज ऑफ टोटल ले सकते हैं, तो सिर्फ परसेंटेज ऑफ टोटल दिख गया। फिर कैटेगरी वैल्यू, कैटेगरी और ये डेटा वैल्यू हो गई, सब कर लेते हैं, ऑल लेबल कर लेते हैं। जब ऑल कर लिया तो फिर लेजेंड की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, फिर वही यूनिट्स क्या करनी है वो। अब ये देखिए फंक्शनल फॉर्मेटिंग में लेबल में तो एफएक्स है, पर डेटा कलर में अगर जाएंगे तो डेटा कलर में एफएक्स नहीं है। तरीका होता है इसको करने का, कंडीशनल फॉर्मेटिंग वो बताऊंगा, पर इसमें नहीं है। फिर शेप्स में अगर आप जाएंगे तो ये एंगल का एक वो दिया है, ये नया ऑप्शन है, तो अगर आप ये इसको घुमाएंगे तो ये आपको एंगल जो है चेंज होता हुआ दिखेगा। तो ये एक नया ऑप्शन आया अभी, इसको भी ज़ीरो कर देते हैं, जैसा शुरू में था वैसा ही कर देंगे, ठीक है। टाइटल चाहिए कि नहीं चाहिए, यहाँ पर ये टाइटल होता है हमारा, तो ये टाइटल नहीं चाहिए तो हटा देते हैं इसको, ठीक है। बैकग्राउंड है हमारे पास। अच्छा, ये जो कंडीशनल फॉर्मेटिंग जो बाकी जगह आई है जैसे डेटा लेबल पे और उसके ऊपर, ये ग्रांड टोटल के ऊपर होगी, ये मत समझिएगा कि एक एक वैल्यू के ऊपर होगी, ठीक है, वो नहीं होगा। जो डेटा कलर की होती है वही जो होती है वैल्यू, जैसे टेबल के अंदर जो वैल्यू वैसी इस विजुअल के अंदर जो उस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट पे वैल्यू है, रो पे वैल्यू, उस हिसाब से वो होगा। तो अब लेजेंड हो गया है, लेजेंड हमारे पास है, उसको ऑफ कर देते हैं, लेजेंड की जरूरत नहीं है हमें इस विजुअल में। तो अब इसने काफ़ी अच्छी तरीके से आ गई, क्योंकि कैटेगरी अगर रख दी तो लेजेंड की जरूरत नहीं है, अगर कैटेगरी नहीं रख रहे हैं वहाँ पर लेबल में तो फिर हम लेजेंड रख सकते हैं, दोनों चीज़ों की एक साथ जरूरत नहीं है। तो अब ये यहाँ पर आइए, अब इसमें डिटेल्स और दे सकते हैं। अब डिटेल में क्या दे सकते हैं, डिटेल में ऐसा कर सकते हैं कि हम लोग जाकर डिटेल में जैसे कि ब्रांड दे सकते हैं ना, लेकिन होगा क्या कि जब हम डिटेल देंगे तो ये उसके अंदर ही फिर से सेपरेशन दिखाएगा। अब ये डिटेल बहुत यूजफुल जब ही है जब आप करने जा रहे हैं कोई दो छोटी कैटेगरीज, मतलब कैटेगरी और सब कैटेगरी टाइप में ले लूँ। इसमें देखिए सब कैटेगरी थोड़ी सी कम है तो फिर भी आपको थोड़ा बहुत समझ में आएगा, क्योंकि जैसे जैसे ज़्यादा हो जाएगा और Pie Visual अगर बहुत ज़्यादा क्राउडेड हो गया है या बहुत ज़्यादा उसमें चीज़ें आ गई है तो फिर वो विजुअल समझ में नहीं आता। तो इसलिए Pie Visual को थोड़ा सा जो है क्लीन रखें, थोड़ा साफ रखें, एकदम घिचपिच ना ना होने दें वहाँ पर, तो बहुत ही बेटर है। मतलब जितना बेटर आप कर सके उतना बढ़िया है। तो अभी ये अच्छा लग रहा है। अब क्या कर सकते हैं, इसमें कंडीशनल फॉर्मेटिंग की बात करी तो कंडीशनल फॉर्मेटिंग के लिए एक तरीका होता है कि पहले इसको बना लीजिए क्लस्टर्ड कॉलम विजुअल और यहाँ पर जाके कंडीशनल फॉर्मेटिंग कर लीजिए। तो डेटा कलर में गए, यहाँ पे जमा और अभी मैं जो है वो सबसे बेस्ट होती है इसके ऊपर Pie Visual के ऊपर कल, कलर फॉर्मेटिंग जो होती है फील्ड वैल्यू से जब हम मेजर बना के करेंगे, हम कैटेगरी को अपने हिसाब से कलर दे देंगे, यही क्वेश्चन है आपका। तो फील्ड वैल्यू करके करते हैं। तो इंग्लिश वाला जो वीडियो है वो देख लीजिएगा। अभी तो फिलहाल मैं क्या कर रहा हूँ कि फिलहाल मैं ये जो ग्रेडियंट है उसी को रहने दे रहा हूँ और मैं आपको दिखा दे रहा हूँ कि जब मैं इसको पाई में कन्वर्ट करूँगा तो ये हो जाएगा। तो ये वैल्यू अब पाई जो है वो उठा लेगा। लेकिन अब ये समझिए कि ये वैल्यू यहाँ पर स्टैटिक ही उठ गई है, कैटेगरी के ऊपर ही आ गई। तो अगर मैं चेंज कुछ करूँगा तो वो उसी हिसाब से कलर असाइन हो जाएगा। बट जब हम फील्ड वैल्यू उठाएंगे, जो आप इंग्लिश वाले वीडियो में दे, देख लीजिएगा कि जब कंडीशनल फॉर्मेटिंग उस वाला वीडियो सर्च कर लीजिएगा, अमित चांडक कंडीशनल फॉर्मेटिंग, तो उसमें आपको मिल जाएगा, तो उसमें आप देख लीजिएगा। तो ये जो है ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग हम बार से हम ला सकते हैं पाई के ऊपर, ठीक है। अब इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं, control C control V, okay, इसको डुप्लीकेट कर लिया और अब हमने ये बना लिया doughnut Visual. अब डोनट में भी सेम चीज़ है, सारे ऑप्शन तो लगभग सेम ही है, सिर्फ बीच में ये ऑप्शन एक आ गया एडिशनल। तो ये हमारा वही लेजेंड है, ऑन और ऑफ सेम ऑप्शन है, डेटा कलर का सेम ऑप्शन है, कोई ऑप्शन नहीं कंडीशनल फॉर्मेटिंग का बाहर से जाके करना है। डेटा लेबल में ऑल डेटा लेबल्स है, कलर है, फिर ये हमारे पास ऑप्शन है डिस्प्ले यूनिट का जो कि हमने नन करा हुआ है, value decimal place, percentage value of decimal place, जैसे कि ये परसेंटेज जो वैल्यू हमने दिखाई है इसमें वन डेसिमल प्लेस कर देते हैं। देखो यहाँ पर वन डेसिमल प्लेस हो गई है। अब ये जो परसेंटेज की वैल्यू आई उसके वन और जीरो डेसिमल प्लेस या टू डेसिमल प्लेस है, इसका control percentage of decimal place में अलग से दे रखा है। अगर इसका फॉन्ट साइज इंक्रीज करना है तो वो भी कर सकते हैं, बट फॉन्ट साइज टिपिकली मैंने आपको बोला है कि आप जो है चेंज करना है अगर आपको फॉन्ट साइज तो आप थीम से करें, बेटर ये है कि उसी से कंट्रोल करें। बोल्ड करना है तो ये देखो बोल्ड हो गया है, इटैलिक करना है, और ये कुछ नए फीचर जो बहुत रिसेंटली आए हैं, अंडरलाइन करना है तो ये नवंबर ऑनवर्ड्स ये फीचर आए हैं, कुछ अक्टूबर में आए हैं। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है लेबल पोजीशन जो उसमें ट्राई नहीं किया था, अब यहाँ ट्राई कर लेते हैं। देखो इनसाइड करते हैं तो ऐसा हो जाएगा, ठीक है। प्रेफर आउटसाइड, प्रेफर इनसाइड, मतलब अंदर प्रेफर करना है, जगह नहीं है तो फिर वो कहीं भी दिखा सकता है। इनसाइड में आप फोर्स कर रहे हो कि अंदर दिखाओ, जगह नहीं होगी तो फिर दिखाएगा नहीं लेबल। अब तो इसमें करके देखते हैं एक बार, यहाँ पर अगर इसमें सेम चीज़ में जाएंगे और लेबल में इनसाइड कर देते हैं, ठीक है, तो देखो तो डिपेंड करता है, यहाँ फिर भी ठीक लग रहा है, यहाँ थोड़ा सा बिजीनेस ज़्यादा हो गई है तो इसीलिए। फिर शेप्स है, शेप्स में हमने देखा ये नया ऑप्शन आ गया एंगल का, तो एंगल रोटेट हो जाता है आपका। टाइटल जो है सिंपल है, टाइटल अगेन टाइटल में आप अपना खुद का टाइटल भी दे सकते हैं, लिख भी सकते हैं और फंक्शन भी दे सकते हैं, मेजर भी दे सकते हैं जिससे टाइटल डिसाइड हो। फिर हाई हेडिंग का जो है ये टिपिकली हेडिंग जो है टूल टिप पे अप्लाई होती है, तो इसको यहीं रहने देंगे। वर्ड रैप अगर आपको करना है, फॉन्ट कलर, और फॉन्ट कलर में फंक्शन दे दिया है, वही अगेन ग्रांड टोटल के ऊपर ही होगा, मतलब कई कंडीशनल फॉर्मेटिंग। फिर बोल्ड, ये ऑप्शन नए आ गए हैं, देखिए बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन, ये सब ऑप्शन सब आ गए हैं, सब जगह तकरीबन आपको मिलेंगे। ये ऑप्शंस रिसेंट रिलीज़ में ही है, पुराने रिलीज़ में नहीं थे ये सब ऑप्शंस। और ये बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड कलर जो है वो अगर आपको करना है फिर उसमें भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। बॉर्डर है, आप देखिए बॉर्डर पे भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग दे दी है कि कब आपको बॉर्डर करना है। बट अब ये समझिए जितनी भी कंडीशनल फॉर्मेटिंग है ये मेजर के बेस पे हम कर सकते हैं। एफएक्स है तो मेजर के बेस पे कर सकते हैं, मेजर जो है डिसाइड कर देगा कि ये ये बॉर्डर आना है कि नहीं आना, तो ये सब चीज़ें हम कर सकते हैं। फिर शेडो है, शेडो में भी देखिए आपने फंक्शन दे आ गया है। टूल टिप है तो अब टूल टिप में चाहिए तो हमें रिपोर्ट पेज रखना है तो रिपोर्ट पेज डिफ़ॉल्ट रख सकते हैं।
पेज अगर है हमारे पास टूल टिप पेज बना हुआ तो रख सकते हैं, वो डिस्कस करेंगे आगे कभी। फिर वही बोल्ड इटैलिक ये सब ऑप्शन है हमारे पास, ट्रांसपेरेंसी और विजुअल हेडर। विजुअल हेडर ये यहाँ पर जो ऐड आता है ये हेडर होता है, इसको डिसेबल करने का यहाँ तो कभी फ़ायदा नहीं होता, लेकिन आप Power BI सर्विस में जाएंगे तो ये जो है वहाँ पर डिसेबल हो जाएगा। डिसेबल अगर मैं यहाँ सिंपली विजुअल हेडर करूँगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये यहाँ पर अभी भी आता रहेगा। ये यहाँ पर देखिए इसमें लिख किया तो ये यहाँ पर आता रहेगा, लेकिन ये विजुअल हेडर डिसअपीयर होगा Power BI सर्विस। तो ये था Pie Visual और doughnut Visual और उसके जो ऑप्शंस है वो, और कैसे कंडीशनल फॉर्मेटिंग नहीं है तो फिर भी कैसे कर सकते हैं, ये सब मैंने आपको दिखाया। तो बताइए और क्या दिखाएं इस सीरीज़ में। आप इन वीडियोस को देखते रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, कमेंट्स करके और क्वेश्चन पूछिए और सजेशन दीजिए हम कैसे इम्प्रूव कर सकें इन सब चीज़ों को। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, धन्यवाद।
Keep watching, keep asking questions in comment, subscribe to my channel and press the bell icon so that you can get notification for new videos. Thank you.